एडिसंस का याने बीग अप्टेट आया है आज तो मेरा याने दिल खुस हो गया है 14 दिसमबर 2021 को ये ब्रेकिंग नीज आई है पैपरलेश टैक्स इन एडिसंस दिसमबर 31 2021 अब ये क्या है इस मेल को बहुत सारे क्रिटर ने देखी होगी तो वो कन्फिज हुए होंगे कि य प्रेल आई है इससे हमें क्या प्रॉब्लम है क्या इससे ब्रेनिवीट है सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मैं इस्टेब बाइश्टेब बताऊंगा तो ये गूगल एडिसंस के माद्यम से एक अपडेट आया है बिग अपडेट है और ये 14 दिसमबर आज की तारिक इससे हमें इस वीडियो में मैं आपको इस्टेब बाइश्टेब बताऊंगा क्या है टेक्स इन एडिसंस ठीक है तो जैसे कि पहले आपने जैसे कि एक टेक्स इन फॉरम भरा था जैसे कि जिसका चैनल मॉनेटाइजर से उस टाइम एक यूटूब की तरफ से एडिसंस की से एक मेल आई थी उन्होंने ये भी बताया था कि आपका टेक्स इन फॉरम भर दीजिए ताकि यूएस से जो भी आपकी अर्निंग होगी न तो उसका टेक्स याने आपका याने ज्यादा आपका टेक्स देने का काम नहीं होगा ठीक है तो उससे उसकी रिलेटिक बहुत सा पॉइंट के ये पेपरलेस टेक्स इन एडिसंस ये क्या चीज़े इसका भी मैं आपका कन्फीजन दूर कर देता हूँ जैसे की बाई डिपॉल्ट जैसे आपके यूएस से अर्निंग होती है तो पहले आपको सूचना नहीं मिलती थी बट अब जैसे की यूएस से जो अर् हुई है ठीक है तो वो आपको यानि एक email के मादियं से हमیसा सूचआ प्रोवाइड करेंगे ठीक है उसके बाद में आपको पता चलेगा ये paperless का अर्थ ये होता है कि जैसे mail के मादियं से आपको सूचचित करना और वो जैसे की आपके पास में जैसे ये paperless टेक्स वाली ज सब्सक्राइब करें तो सारी जानकारी इस वीडियो में मैं इस्टेप बाइस्टेप बताऊंगा तो वीडियो को पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना नमस्कार मित्रो मैं हूं सोलंकी और आप देख रहें मेरे यूट्व चैनल सोलंकी कंपीटर तो मेरे चैनल पर पहली बार रहते हैं मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें साथ में बैल आइकोन को प्रिस करें ताकि मेरे आने वाले लेटर स्टुडियो को नोटिपिकेसन आपको टाइब टाप मिलते रहें मेरे पास मेरे बहुत सारे मेरे सब्सक्राइबर के यहने मेंशेज आ रहे थे तो उन्हेंना मुझे यह भी पूचा आथा कि यह सर क्या अपडेट है वो सारे के सारे टेंसम्न में पढ़ गये तो मैंने उन्होंको बताया कि कोई बात ने आप टेंसमना करिए मैं इसके उप दिसम्बर 31, 2021 याने दिसम्बर की 11 तारिक तक अगर आप पेपरलेस जो साइन अप फॉरम नहीं फिल करोंगे तो याने आपको ये टेक्स जो आपका होगा वो आपको इनपरमेशन नहीं मिलेगी कि आपका टेक्स कितना कट रहा हैं ठीक है तो इसके लिए आपके पास में ऐस लिए फिल्प सेव टी इंजस्ट कपल मीनट इसमें लिखा हुआ यहां पर गोटू एडसन का ऑप्सन है ठीक है इसके और भी नीचे आप पड़ सकते हो याने साइन इन और गूगल एडसंस एडसंस में आप पहले साइनिंग कर सकते हैं उसके बाद में प्यमेंड मैंत्व आप आराम से फिल कर दीजिए ताकि आपको कोई problem नहीं आएगी पविश्य में अब यह मैंने go to adsense पर click कर दिया अब मेरे adsense के page पर यह लेके मुझे जा रहा है ठीक है अब मैं आपको बारीकी से step by step बताऊंगा अब क्या करेंगे कि यानि नीचे एक option आएगा यहाँ पर जैसे कि यह three dot का निशाने left corner में ठीक है तो यहाँ पर home ads यहाँ पर site privacy messaging blocking control और report optimization policy center payment तो आपको यहाँ पर payment के option पर click करने के बाद नहीं यहाँ पर option आपके सामने बहुत सा यहाँ पर payment info पर click करना है ठीक है अब payment info पर click करेंगे तो यहाँ पर अपने payment यहाँ पर बताएगा नीचे आपके सामने यहाँ पर option आएगा setting और manage setting का option आएगा अब आपको manage setting पर click करना है manage setting पर click करने के बाद में आपके सामने दूसरा option open होगा वो भी मैं आपको बताएग उसके बाद में United State Tax Information आपने पहले भरा होगा तो यहां पर दिखा ही देगा अगर जैसे बरतमान में नया चैनल Monetization हुआ तो वो आप भर सकते हो ठीक है उसके बाद में नीचे आएंगे documents, language, performance तो यहां पर यहां से भी आप अपनी language को change कर सकते हो ठीक है अब यहां पर अपने सामने option आ रहे हैं जैसे कि आपको यहां पर देखिए United Tax Information इस पर आपको pencil के icon पर click करना है ठीक है अब pencil के icon पर click करते ही नीचे आएगा manage tax in power ठीक है तो आपको यहां पर click करना है यहां पर click करने के बाद में page replacing होगा ठीक है page replacing होने के बाद में में आगे का step आपको बताता हो अब यहां पर आपके सामने ही देखिए पहले जो मैंने फॉरम बढ़ा था वो साय पूरा का पूरा यहां पर approval आ गया है सारी उसके बाद में आपको क्या करना है यहां पर नीचे आना manage delivery performance ठीक है अब आपको यह ध्यान देना है तो manage delivery performance पर क्लिक करना है उसके बाद में क्लिक करने के बाद में आपके सामने ऐसा option आएगा अब यहां पर आप यहां पर पैपर लेस डिलिवरी agreements भी पढ़ सकते हो ऊपर जो देखो go paperless recommend लिका हुआ है अब आपको यहां पर आप पढ़ सकते हो आराम से उसके बाद में आपको नीचे आए गए नीचे आने के बाद में यहां पर check mark लगाना I accept the paperless delivery agreement पर चेक mark लेका उसके बाद में go document और email इसके बाद में यहां पैप यहां पर रहा हूं तो यह देखिये मेरा यहां अबस्दिवरी प्रपोमेंस मेरा सबब मेरा शुब् hindsight ठीक है तो आई होप आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर देना और मेरे चैनल पर पहली बार है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना और साथ में बैल आइकॉन को प्रिस करना ताकि मेरे आने वाले